क्या आपके घर में दूध, खीर, रसगुल्ला, चना, गुड़, एप्पल, अनार, अरे अरे मैं किसी डिश के बारे में आपको नहीं बताने जा रही हूँ। मैं तो आपको शायद ये बता रही हूँ कि किस चीज़ से, खाने से, किस चीज़ के भोग से मां लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएगी। तो घर में तो ये चीज़ें हैं ना, ये बताना चाह रही हूँ। चलिए ये इंटरेस्टिंग जानकारी आपसे शेयर भी करती हूँ। शुक्र ग्रह को लग्जरी, सुख, धन और प्रेम संबंध का कारक माना जाता है। इसीलिए इन सभी के लिए शुक्रवार को दूध, खीर, रसगुल्ला, चना, गुड़, सेब और अनार खाने के लिए शुभ माना जाता है। शुक्र को बलवान बनाने के लिए शुक्रवार के दिन दूध को गर्म करके पिएं। दूध का सेवन करने से शुक्र आपके फेवर में होता है। शुक्रवार को रसगुल्ले भी खाएं, इससे जीवन में प्रेम और मिठास बढ़ती है। हाँ, अगर शुगर वगैरह की दिक्कत है तो परहेज करें। ये सारी टिप्स नॉर्मल लोगों के लिए हैं। अगर आपको किसी चीज़ को नहीं खाना है, उससे प्रॉब्लम है या एलर्जी है तो प्लीज़ उसे अवॉइड करें। मीठे में चांदी की वर्क वाली मिठाई भी खा सकते हैं। शुक्र को मीठे का शौकीन माना जाता है। ये चमकीले सफ़ेद चीज़ों पर अधिकार रखते हैं, इसीलिए चावल और दूध से बनी खीर खाएं। लक्ष्मी जी प्रसन्न होंगी। अपने अंदर शुक्र ग्रह की अनुकूल प्रभाव को बढ़ाने के लिए आप एप्पल भी खा सकते हैं। बस ये ध्यान दीजिएगा कि फल खट्टे ना हो, क्योंकि खट्टी चीजें शुक्र को पसंद नहीं। लक्ष्मी जी भी इससे खुश हो जाती हैं, इसलिए करें। देखिए, अनार भी शुक्र ग्रह को रिप्रेजेंट करता है, परफेक्ट रिजल्ट देता है। शुक्रवार के दिन भुना हुआ चना और गुड़ भी खाया जा सकता है। पैसे की तंगी दूर होने के योग बनते हैं। मैं फिर बता दूं, अगर आपको इन सात चीज़ों से एलर्जी है तो प्लीज़ इन्हें ना खाएं, वरना दिक्कत होगी। कुछ भी खाने से पहले एक बार डॉक्टर की राय ज़रूर ले लीजिएगा। मैं जानती हूँ कि धन की दिक्कत आपको ज़्यादा परेशान कर देती है, इसीलिए आज मैं आपको शुक्रवार के दिन लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने वाले विशेष उपाय बताती हूँ। ये उपाय आप आज या किसी भी शुक्रवार को कर सकती हैं, क्योंकि शुक्रवार ही मां लक्ष्मी का दिन होता है। शुक्रवार के दिन दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करें। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और भक्त को जितनी भी फाइनेंशियल दिक्कतें हैं जिसका सामना करना पड़ रहा है उससे निजात मिलती है। इसी तरह Friday के शाम के समय घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं, लेकिन दीपक जलाते वक्त बाती में रुई की जगह पे लाल धागे का उपयोग करें। शुक्रवार के दिन दान देने का भी बहुत महत्व है। इस दिन जितना हो सके गरीबों को दान करें। सफेद रंग की वस्तु या खाने की चीजों का दान करें और भी शुभ माना जाता है। शुक्रवार को तीन कुंवारी कन्याओं को घर बुलाकर खीर खिलाएं और पीला वस्त्र और दक्षिणा देकर फिर विदा करें। इससे भी मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। शुक्रवार के दिन श्री यंत्र को गाय के दूध से अभिषेक करें और अभिषेक किए हुए जल को पूरे घर में छींटे मारें तो धन लाभ होने लगेगा।
आपके हाथ में लक्ष्मी जी की रेखा कहाँ है, धन रेखा कहाँ है, जल्दी शो पर ऐसी कई जानकारियां शामिल करने वाली हूँ। आप बस ठीक से समझेंगे भी और समझाऊंगी भी, बस इसके लिए शो देखते रहिएगा। लक्ष्मी जी के दो चमत्कारी मंत्र भी बताएंगे जिससे छप्पड़ फाड़ कर धन आएगा। इसी शो पर आगे बताऊंगी, अभी आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आपको लक्ष्मी जी के दो महामंत्र बताती हूँ। शुक्रवार यानी आज Lakshmi puja का विशेष महत्व होता है। जब आप शाम को माता लक्ष्मी की पूजा करें तो साथ ही दो मंत्रों को जपना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रवार के दिन शाम को देवी लक्ष्मी की पूजा से पहले नहाकर लाल कपड़े पहने, लक्ष्मी मंदिर या घर में लाल आसन पर बैठकर माता लक्ष्मी का ध्यान करें। अक्षत और लाल फूल हाथ में लेकर ये मंत्र बोलें। मंत्र नोट कीजिए, बहुत आसानी से आपको धीरे-धीरे रोक रोक के बताऊंगी ताकि आप नोट कर सकें। महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। माता के चरणों में फूल अक्षत अर्पित करने के साथ लाल चंदन, अक्षत लाल कपड़े, गुलाब के फूलों की माला चढ़ाकर कमल गट्टे की माला या तुलसी की माला से इस मंत्र का जाप करें। आराम से बताऊंगी ताकि मंत्र नोट कर सकें। ओम श्रीम श्रीम महालक्ष्मी श्रीम श्रीम ओम नमः। पूजा और मंत्र जाप के बाद माता को दूध से बनी मिठाई का भोग लगाइए। घी की पांच बातियों वाले दीप से आरती करके मां से सुख वैभव की कामना करें। चलिए अब एस्ट्रो स्पेशल का वक्त हो गया है। मां लक्ष्मी का दिन हो और उनकी बात ना हो, ये कैसे हो सकता है। मां लक्ष्मी को खुश करने के लिए आप एक काम और कर सकते हैं, इनको घर में स्थापित कराइए। एक छोटी सी चांदी की कटोरी ले लें, चांदी ना हो तो स्टील की कटोरी ले लें। इसके अंदर आपके पास अगर घर में चांदी के सिक्के पड़े हों जिस पर मां लक्ष्मी या गणेश जी हों, मां लक्ष्मी गणेश जी, तो ये सिक्के वेस्ट डायरेक्शन में पांच सिक्के एक चांदी की या स्टील की कटोरी में रख दें और इसके ऊपर आपको थोड़े से अक्षत यानी कि चावल डाल देने हैं। बस इसको कहीं पे छुपाकर वेस्ट डायरेक्शन में ज़मीन पर रख दीजिए। देखिए आपके घर मां लक्ष्मी स्थापित हो जाएंगी। फेसबुक पर ज्योति राजपूत ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। ज्योति जल्द ही शादी के उपाय जानना चाहती हैं। ज्योति, शादी के लिए आप दो काम करें, अपने घुटनों के पीछे डेली केसर का तिलक लगाइए और साथ-साथ जितना हो सके अपने नाभि पे हाथ रखकर राधा कृपा कटाक्ष का जाप करिए। ईश्वर ने चाहा तो आपका योग जल्दी खुल जाएगा।